रहा चकरवर्थी के खिलाफ F.I.R. दर्ज पर फिरिक बार बोली कंगना रनौत, साथ ही साध्या निशाना सुशांत के परिवार पर भी। सुशांत के निधन के मामले में केके सिंग द्वारा रहा पर पैसे हडपने के इलजाम लगाए गए थे। तो आप कंगना की टीम ने ट्वीटर से जानकारी शेयर करते हुए कहा कि बड़े धुरभाग्य की बात है कि सुशांत का परिवार सिर्फ पैसों की और ही ध्यान दे रहा है जिसके चलते नेपोटीजम, भाई भतीजावाद, इंसाइडर, आउसाइडर ये सभी पोस्ट इग क्योंकि ये असान रस्ता है, अब क्या रनबीर कपूर और वरुन धवन के साथ भी परिवार कुछ ऐसा ही करेगा, भाई भतीजावाद कहीं भी क्रिमिनल अपराद नहीं है, पर ये सही समय है अपनी अवाज बुलंद करने का, कानून को बदलने का आउटसाइडर्स के लि हाथ से निकल जाएगा, ये ही समय है अपनी अवाज बुलंद करने का, अपने हकों की लड़ाई लडने का, और सुशान को न्याय दिलाने का, अगर आज इन तत्यों पर अवाज नहीं उठाई गई तो बविश्य में फिर से दुबारा ऐसी घटनाएं हो सकती हैं, ये बिल जानकारी सामने नहीं आई है, पहले की बात करें तो ये जानकारी सामने आई थी कि कंगना के वकील नहीं ये कहा था कि करोना महामारी के चलते कंगना मुंबई नहीं आ सकती, इसलिए किसी उच्छ अधिकारी को बेज कर कंगना के घर मनाली में बेयान दर्ज किये जाएं, खेर अभी तक इस मामले में कोई भी बियानों से जुड़ी प्रतिक्रिया सामने नहीं आई है, लेकिन कंगना लगातार सुशांत को इंसाफ दिलाने के लिए अपनी अवाज उठाए जा रही है। अभी तक इस मामले में करीब 40 से उपर लोगों से पूछ ताच की जा चुकी है, अब देखना ये रहेगा कि ये जाच किस और रुख लेती है। जो भी इस मामले से जुड़ी अगली कारवाई होगी सबसे पहले सांजी करेंगे आपके साथ। इसी दर हैं बॉल्लीवीड से जड़ी लेटेस्ट अपडेट जाने के लिए आप जड़रीए बूगल बॉल्लीवीड के साथ।